भगवान श्री गणीश के विभिन स्वरूप समस्त दिशाओं में हमारी रक्षा करते हैं अगर आप वास्तु देवता को प्रसंद करना चाहते हैं तो गणीश जी की पूजा अत्यंत शुब फल देती है उजयन के जोतिशा चारे पंडित प्रफल भट के अनुसार श्री गणीश की विभिन मूर्ती और तस्वीरों से न सिर्फ वाश्तु दोश कम होता है बलकि मनुकामनाएं भी पूर्ण होती हैं जानिये कुछ ऐसे ही आसान उपाए सफलता पाने के लिए घर में बैठे और ओफिस में खड़े श्री गणेश की मूर्ती रखनी चाहिए ध्यान रखें कि खड़े गणेश ची के दोनों पैर जमीन को सपर्श करते हुए हो घर में सफेद मदार की जड़ से बने गणेश ची की मूर्ती रखने से नौकरी और बिजनस में उन्नती होती है इनके प्रभाव से धनलाब तो होता ही है साथ ही घर में हर तरह का दोश खत्म हो जाता है घर के मुखे दर्वाजे पर एक दंत की प्रतिमा या चित्र लगाया गया हो तो दूसरी तरफ ठीक उसी जग़ा पर दोनों गणेश ची की पीट मिली रहे इस प्रकार से दूसरी प्रतिमा या चित्र लगाने से वास्तु दोशों का शमन होता है घर या ओफिस के किसी भी भाग में वक्र तुंड की प्रतिमा अथ्वा चित्र लगाये जा सकते हैं इसका ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी स्थिति में इनका मुख दक्षिन दिशा की कोण में ना हो सुख, शांती, समर्धी की चाह रखने वालों के लिए सफेद रंग के विनायक की मुर्थी और फोटो शुब होते हैं सर्वमंगल की कामना करने वालों के लिए सिंदूरी गणपती की पूजा करनी चाहिए